सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और उसके अंदर आप जो है मैसेंजर यूज़ करते हैं, facebook messenger, अगर आप अपने facebook messenger को ओपन करने का ट्राई करते हैं तो आप उस पर क्लिक करेंगे तो वो ओपन नहीं होगा या फिर वो वर्क नहीं करेगा। अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है, आपका मैसेंजर ओपन नहीं हो रहा है, वर्क नहीं कर रहा है, तो आज की वीडियो आपके लिए है। मैं आपको बताने वाला हूँ डिटेल में, अगर आपका मैसेंजर वर्क नहीं कर रहा है या फिर ओपन नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है। यहाँ पर तीन से चार ट्रिक्स मैं आपको बताऊंगा, उनको अप्लाई आप करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे और वीडियो को जान लेते हैं हमें क्या करना होगा इस प्रॉब्लम छुटकारा पाने के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ताकि अगर उनके ये प्रॉब्लम आ रही है तो उनकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाए। तो चलिए जान लेते हैं इस प्रॉब्लम छुटकारा पाने के लिए हमें क्या करना है। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाना होगा। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर आपको मैसेंजर सर्च करना है। मैसेंजर सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको अनइंस्टॉल और ओपन देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर अगर आपके मोबाइल में ओपन की जगह पर अपडेट लिखा मिले तो आप उसको अपडेट कर लें। जैसे ही आप अपडेट कर लेंगे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि कई बार टेक्निकल इशू होने की वजह से आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो मेक श्योर कि आप उसको अपडेट कर लें अपने मैसेंजर को। जैसे अपडेट करेंगे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपकी प्रॉब्लम एज it is बनी रहती है फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती, then उसके बाद आपको सेकंड काम क्या करना है, आपके मोबाइल में कोई भी ब्राउज़र होगा उसको ओपन करिएगा। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है मैसेंजर ओल्ड वर्जन डाउनलोड, आपको ये लिखना है। आपके सामने बहुत सारी वेबसाइट्स निकल कर आएंगी, और किसी भी वेबसाइट को आप ओपन कर सकते हैं, बट यहाँ पर आपको यहाँ पर थर्ड नंबर पर देखने को मिल रही है, तो मैं इसको यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। तो कर लेते हैं यहाँ पर इसको ओपन। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से आपके सामने ये पेज ओपन होगा। अभी आपको स्क्रॉल करना है नीचे। यहाँ पर आप देख पाएंगे बहुत सारे मैसेंजर के वर्जन्स आपको देखने को मिलेंगे, वो भी डेट वाइज। अब आपको करना क्या है, जो आप यहाँ का ओल्ड वर्जन होगा वन मंथ ओल्ड, उसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर फेब है तो आपको जनवरी का कोई भी वर्जन उठाकर, ओल्ड वर्जन उठाकर, या फिर आप उससे एक पुरा, एक तारीख पुराना जो है, एक डेट पुराना जो है वर्जन, वो भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे फरवरी आठ, आठ का है तो आप फरवरी फोर्थ का ले सकते हैं, चार तारीख का ले सकते हैं, उसको इंस्टॉल करिएगा। जैसे यहाँ पर क्लिक कर देना है डाउनलोड करने के लिए और डाउनलोड पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर जो है इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल कैसे होगा, आपको सबसे पहले उसको अनइंस्टॉल करना होगा जो आपने प्ले स्टोर से डाउनलोड करके रखा है। जैसे इसको अनइंस्टॉल कर देंगे तो यहाँ से इंस्टॉल कर लीजिएगा, हो जाएगा और यहाँ पर ये वर्क भी करने लगेगा प्रॉपर। अगर ये करने के बाद भी आपका वर्क नहीं करता है तो उसके बाद थर्ड काम क्या करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सेटिंग में आइएगा, स्क्रॉल करिएगा, ऐप्स पर आना है, मैनेज ऐप्स पर आना है।
सर्च बार में आपको मैसेंजर को सर्च कर लेना है। मैसेंजर आ चुका है, ओपन करिएगा, स्टोरेज पर क्लिक करिएगा। सबसे पहले तो इसका क्लियर ऑल डेटा कर दीजिएगा। देन उसके बाद यहाँ पर आप ऐप परमिशंस पर होंगे, जितनी भी परमिशंस होंगी आपको अलाउ करनी होगी। देख लीजिएगा, सभी परमिशंस को आपको बारी बारी से अलाउ कर देना है, जैसा कि मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। एज टी सेम आपको काम करना होगा। ये परमिशंस भी अलाउ कर दी, फ़ोन, ये परमिशंस और एसएमएस। देख सकते हैं यहाँ पर सभी परमिशंस अलाउ हो चुकी हैं। देन यहाँ से बैक आना है आपको। आप देखेंगे आपकी जो प्रॉब्लम है वो यहाँ से आपको सॉल्व मिलेगी। आपका जो मैसेंजर है वो आप इजीली ओपन भी कर पाएंगे। देखते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर ओपन भी हो चुका है, आप वर्क भी करने लगेगा प्रॉपर। आपको सिर्फ यही काम करने होंगे। सो गाइस आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सो गाइस बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.